नमस्कार दोस्तों, मैं Dr Lalit Kumar Gangele अपने चैनल के एक और वीडियो में आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और दोस्तों ये भी एक और कंट्रोवर्शियल वीडियो है जिसका टॉपिक है clinical versus classical practice. मतलब क्लिनिकल जो प्रैक्टिस होती है उसके सामने हम classical practice को समझने की कोशिश करेंगे कि ये क्या है। सबसे पहली चीज़, ये वीडियो मुझे बनाने की ज़रूरत पड़ रही है तो इसको मैं बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण मानता हूँ, क्योंकि अगर एलोपैथिक जगत की बात करें तो एलोपैथिक जगत पूरी की पूरी एलोपैथिक फ्रेटर्निटी एक है। उनके मजबूत होने का सबसे बड़ा ये कारण है कि वो सब लोग एक हैं, वहाँ पे ऐसा कोई गुट नहीं बने हैं। और homeopathy के अंदर आज की तारीख में दो गुट एग्जिस्ट कर रहे हैं, एक होता है क्लिनिकल प्रैक्टिशनर्स और एक होते हैं classical प्रैक्टिशनर्स। और कहीं ना कहीं ये दोनों एक दूसरे का अपोज करते हैं और कहीं ना कहीं एक दूसरे की प्रैक्टिस को लेके हम लोग एक दूसरे का जो क्रिटिसाइजेशन करते हैं, वो जो क्रिटिसिज्म है कहीं ना कहीं वो homeopathy को नुकसान पहुंचा रहा है। अब समझते हैं कि क्लिनिकल प्रैक्टिशनर कौन होता है और classical प्रैक्टिशनर कौन होता है। देखिए, सीधी सी एक बात है, पल पहले कोई गलत इससे निष्कर्ष वीडियो से आप ना निकालें तो मैं आपको एक बात यहाँ पे एक स्टेटमेंट देना चाहूँगा कि भाई homeopathy की प्रैक्टिस ईश्वर की इबादत की तरह होती है। हर धर्म का अनुयायी अपने ईश्वर की इबादत अलग, अलग तरह से करता है और कहीं ना कहीं हर धर्म का व्यक्ति ईश्वर को पाता भी है। Homeopathy भी बिल्कुल ऐसी है। मैं सिर्फ homeopathy को मानता हूँ और homeopathy की प्रैक्टिस को मानता हूँ, है ना। मैं इन सब चीज़ों के अंदर जनरली पढ़ना नहीं चाहता कि क्लिनिकल क्या है और क्लासिकल क्या है। मतलब ये भक्ति की तरह है, ईश्वर की भक्ति ईश्वर की भक्ति होती है। हिंदू अपने तरीके से करेगा, मुसलमान अपने तरीके से करेगा, सिख अपने तरीके से करेगा और ईसाई अपने तरीके से करेगा। In the same manner homeopathy पे भी यही चीज़ लागू होती है। मैं आपको मैनिपुलेट करने के लिए ये वीडियो नहीं बना रहा हूँ, बस मैं ये चीज़ क्लियर करने के लिए बना रहा हूँ उन नए लड़कों लड़कियों के लिए जो इस फील्ड के अंदर आते हैं। और जब वो फील्ड के अंदर आते हैं तो यहाँ पे दो गुटों को पाते हैं, एक क्लिनिकल वाला और एक क्लासिकल वाला, ठीक है ना। तो हम इसके बारे में बात करने वाले हैं। दो मिनट इसी में निकल गए, चलिए ठीक है। किस प्रैक्टिशनर की क्या अप्रोच रहती है वो अप्रोच डिसाइड करती है कि whether he is a clinical practitioner या whether he is a classical practitioner. मेरी बात समझने की कोशिश करिए। अब सबसे पहले I am a clinical practitioner. क्यों भाई? मेरी अप्रोच वैसी थी, मुझे अलाइड सब्जेक्ट्स के अंदर ज़्यादा इंटरेस्ट था, मुझे human anatomy, physiology, practice of medicine, pathology के अंदर ज़्यादा इंटरेस्ट था।
तो जब भी मेरे सामने एक रिपोर्ट आती है जिसके अंदर फैटी डिजनरेशन ऑफ लीवर या फैटी डिजनरेशन ऑफ ऑर्गन्स होता है, तो मेरे भेजे के अंदर सबसे पहले फॉस्फोरस पैदा होती है। यहाँ पे मेरा जो फर्स्ट रेफरेंस मैं उठाता हूँ एक केस का, वो उसकी पैथोलॉजिकल चेंजेस से उठाता हूँ कि उसके पैथोलॉजी के अंदर on report, on sonography, on CT scan, on MRI, on PET scan क्या चेंजेस आए हैं। तो ये मेरा अप्रोच को क्या कहलाएगा, ये क्लिनिकल अप्रोच है कि भाई क्लिनिकली बॉडी के अंदर क्या चल रहा है। अब एक पेशेंट मेरे पास ले आया, लेकर आया अपनी रिपोर्ट, उसकी यूएसजी के अंदर उसको लीवर के ऊपर सूजन है, ठीक है ना, हेपेटोमेगाली है, और उसकी ब्लड रिपोर्ट के अंदर उसका डायरेक्ट इनडायरेक्ट बिलीरुबिन बढ़ा हुआ है। तो अब यहाँ पे मैं किस तरह से अप्रोच करूँगा भैया, मैं यहाँ पे मैं सीधे रिपर्टरी खोलूँगा जो कि एक क्लिनिकल रिपर्टरी होगी, और उसमें सबसे अच्छी जो रिपर्टरी है उसके ऊपर मैंने वीडियो ऑलरेडी बना के रखा है जो कि है कंप्लीट डायनेमिक्स। आप प्लीज़ ऊपर कार्ड के अंदर मैं उसका लिंक दे रहा हूँ, आप उस वीडियो को देखिए। ये एक ऑनलाइन रिपर्टरी है, मतलब इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट है, और इसको आप ब्राउज कर सकते हैं अपने कन्वीनियंस के हिसाब से। तो जनरली मैं क्या करूँगा, वहाँ पे मैं जाऊँगा, मैं वहाँ पे क्या देखने की कोशिश करूँगा, ऐसी मेडिसिन कोशिश करूँगा देखने की जिसके अंदर हिपेटोमेगाली और जॉन्डिस मेरे को दोनों साथ में मिले, जिसके अंदर बिटर टेस्ट ऑफ माउथ हो। तो देखिए यहाँ पे मैं पेशेंट से बहुत ज़्यादा डाटा नहीं ले रहा हूँ, यहाँ पे मैं पेशेंट से उसकी रिपोर्ट्स को रख रहा हूँ सामने कि उसकी रिपोर्ट्स के अंदर क्या चेंजेस आए हैं, उसके अंदर उसके साथ साथ मैं पेशेंट की हिस्ट्री को रख रहा हूँ कि what was the evolution of the disease, भाई इनको कब हुआ था, ये कब बीमार हुए थे, क्या इनके मुंह का स्वाद कड़वा था, इनको मोशन कैसा हो रहा है, मोशन कहीं क्ले कलर्ड स्टूल तो नहीं है जो कि ऑब्स्ट्रक्टिव जॉन्डिस में होता है। क्यों होता है? क्योंकि जो एम्पुला ऑफ वेटर होता है जो डिओडिनम में खुलता है, वहाँ पे जब सूजन आ जाती है तो बाइल नीचे नहीं उतर पाता, और बाइल की एब्सेंस में जो स्टूल होती है वो या तो ब्राउनिश कलर की हो जाती है या क्ले कलर की हो जाती है। तो यहाँ पे मेरा अप्रोच क्या है, मेरा अप्रोच है क्लिनिकल अप्रोच कि यार क्लिनिकली चल क्या रहा है। देखिए रिजल्ट अमूमन अगर आपकी अप्रोच सही है तो रिजल्ट दोनों बंदे एक ही मेडिसिन पे पहुंचेंगे, पर ऐसा होता नहीं है। तो ये है क्लिनिकल अप्रोच। एक और एग्जांपल लेते हैं कि फ़र्ज़ करिए मेरे पास अमेनोरिया का केस आया, मेरे पास एक लड़की का, वो उसके अंदर भाई एक 21 ईयर की लड़की है, उसको जो है बिना मेडिसिन के, बिना एलोपैथिक हार्मोनल मेडिकेशन के जो पीरियड ही नहीं आता। आप सब जानते हो 21 डेज़ का गायनेकोलॉजिकल जो गायनिक गायनिक डॉक्टर होती हैं वो उनको 21 डेज़ का हार्मोनल मेडिसिन देती हैं, जिससे 21 डेज़ में खाती हैं तो 28 डेज़ में उनको अपने आप पीरियड आता है, पर वो सिर्फ तब तक आएगा जब तक वो वो मेडिसिन को खाएंगी। फिर मैंने पूछा कि आपके पास यूएसजी है, उन्होंने बोला यस सर यूएसजी है। यूएसजी देखी तो यूएसजी के अंदर पीसीओडी, पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिजीज या पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम निकल रहा है।
तो यहाँ पे मैंने क्या लड़की से कोई बात करी, क्या मैंने लड़की से कोई मेंटल लिए? यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लोकेशन, सेंसेशन, मॉडलिटी, कॉन्कोमिटेंट काम का ही नहीं है कहीं ना कहीं, अगर आप क्लिनिकल अप्रोच रखते हो तो। तो मेरे को बस उसके अंदर लड़की का जो पूरा का पूरा मेंसेस की मेंस्ट्रुअल हिस्ट्री उसकी पूरी लेनी है, उसकी गायनेकोलॉजिकल हिस्ट्री लेनी है, प्लस हाँ उसके अंदर कुछ और पॉइंट्स होंगे पर वो बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा। अभी हम यहाँ पे सिर्फ एक इंडिकेटिव बात कर रहे हैं कि भाई हम जो है किस तरह से अप्रोच हमारी रहती है, और वो ही अप्रोच डिसाइड करती है कि whether we are the clinical practitioner और whether we are the classical practitioner. तो अब ये हो गया, ठीक है ना। अब वो, अब, अब मैं बताता हूँ ये दोनों किस पॉइंट पे आके मिल जाते हैं, मैं वो भी बताऊंगा आपको, है ना। ये किस पॉइंट पे आके ये दोनों प्रैक्टिशनर की अप्रोच अगर सही है तो वो एक ही पॉइंट पे एक ही रिजल्ट पे आते हैं। पर classical practice का मैं एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक आपको बताने जा रहा हूँ, और जो भी मेरे मित्रगण, मेरे व्यूअर्स हैं जो classical practice के अनु-, अनुयायी हैं, मतलब वो कहीं ना कहीं क्लासिकल मोड ऑफ homeopathy को फॉलो करते हैं, तो उनको मैं बहुत दिल से सॉरी बोलना चाहता हूँ। पर देखिए, मैं यहाँ पे बेबाक बात करने के लिए आया हूँ, मेरे को अपने दिल की बात आपसे करनी है और उसको बताना है कि जो मैं समझ रहा हूँ, ठीक है ना। अब अपन आते हैं, ये clinical practice का हमने एग्जाम्पल लिया कि क्लिनिकल डॉक्टर जो रहता है वो सबसे पहले उसके भेजे में ये चीज़ उत्पन्न होती है कि इसका कौन सा ऑर्गन इन्वॉल्व हुआ है, इसको कौन से सिस्टम के अंदर प्रॉब्लम है। और अगर आप homeopathy को तरीके से पढ़ेंगे तो there is the systemic medication, ऐसा पूरा मेडिकेशन का पूरा का पूरा सेक्टर है जो सिस्टमिक, सिस्टेमिक मतलब सिस्टम्स के ऊपर काम करता है। अब मैं एग्जांपल दूंगा आपको कैसे अपन सिस्टेमिक, सिस्टेमिक मेडिकेशन क्या होता है, मतलब सिस्टेमिक रेमेडीज क्या होती है। सिस्टेमिक रेमेडीज मतलब वो मेडिसिन जो पर्टिकुलर सिस्टम के ऊपर काम कर रही होती है उसको हम बोलते हैं सिस्टेमिक रेमेडीज या सिस्टेमिक मेडिकेशन। अब एग्जांपल बता रहा हूँ, जैसे रिप्रोडक्टिव सिस्टम है तो रिप्रोडक्टिव सिस्टम पे कौन-कौन सी मेडिसिन हम जनरली यूज़ करते हैं? सीपिया करते हैं, पल्सेटिला करते हैं, सबाइना करते हैं, एपिस करते हैं, गॉसिपियम करते हैं। तो ये कुछ एक छोटे मोटे एग्जाम्पल हुए गाय के रिप्रोडक्टिव सिस्टम फीमेल के। रिप्रोडक्टिव सिस्टम मेल के ऊपर हम कौन-कौन सी मेडिसिन यूज़ करते हैं? कोनियम करते हैं, लाइकोपोडियम करते हैं, ग्रेफाइटस करते हैं, एग्नस कैस्टस करते हैं, डामियाना करते हैं। तो ये एग्जाम्पल हो गया उन मेडिसिन का। अब लीवर का एग्जाम्पल लेना तो भाई एस्कुलस, एलोस, चाइना, पोडोफाइलम, है ना, कोलिनसोनिया कैनेडेंसिस, ऐसी तमाम मेडिसिन है, चेलिडोनियम, ये सब मेडिसिन जो है लीवर की मेडिसिन है। ये सब मटेरिया मेडिका और रिपर्टरी के अंदर भी लीवर के ऊपर लिखी हुई हैं। न्यूरोलॉजी, न्यूरोलॉजी पे काम करने वाली हो गई, फास्फोरस हो गई।
बेराइटा कार्ब हो गई, अर्जेंटम नाइट्रिकम हो गई, जेल्सीमियम हो गई, कॉस्टिकम हो गई। ये जनरली हम सारी की सारी प्रॉब्लम जो न्यूरोलॉजिकल और पैरालिटिक प्रॉब्लम में इनको यूज़ करते हैं। तो अगर आप गौर से मटेरिया मेडिका की स्टडी करेंगे और रिपर्टरी की स्टडी करेंगे तो आप ये पाएंगे कि वहाँ पे पूरा का पूरा ग्रुप है, जत्था होता है एक ऑर्गन के ऊपर मेडिसिन। अब हम ग्लैंड की बात करें कि ग्लैंडुलर मेडिसिन कौन सी होंगी, तो ग्लैंड्स पे काम करने वाली सिस्टस कैनेडेंसिस है, कैल्केरिया कार्ब है, बेराइटा कार्ब है, कैल्केरिया फॉस है, फाइटोलक्का डिकेंड्रा है, हाइड्रास्टिस है। तो ये जो पूरी मेडिसिन का ग्रुप है ये पूरा उस पर काम करता है। अगर आप और ज़्यादा नीचे पर्टिकुलर पे उतरें कि भाई बीमारी की बात करो कि तुम तो बीमारी पे बताओ मेडिसिन, तो क्लिनिकल रिपर्टरीज में कंप्लीट डायनामिक्स जैसी रिपर्टरी में भी, इनफैक्ट कैंट रिपर्टरी में भी क्लिनिकल टर्मिनोलॉजीज पे दवा लिखी है। वहाँ पे जॉइंडिस जॉइंडिस के रूप में नहीं लिखा, वहाँ पे जॉइंडिस इक्टेरस के रूप में लिखा है। तो वहाँ पे भी आप करेंगे, जैसे आप, आप अगर बोलोगे कि तुम साले तुम कैंसर की दवा बताओ कि कितनी की दवाएं, तो भाई कैंसर के ऊपर कोनियम काम करती है, कार्बोएनामिलिस काम करती है, हाइड्रास्टिस कैनेडेंसिस काम करती है, है ना, सिस्टस कैनेडेंसिस काम करती है, और बहुत बड़ा ग्रुप ऑफ मेडिसिन है जो कैंसर के ऊपर इंडिकेटेड है। तो ये हो गया clinical practice की बात कि clinical practice में क्या अप्रोच होता है प्रैक्टिशनर का। अब दूसरी चीज, second point, what is the classical practice. देखिए, मैंने बहुत गौर से पूरी की पूरी जितनी भी बड़ी मटेरिया मेडिकाज होती हैं, जितने भी पायनियर्स ने लिखी, मैंने उन सबकी स्टडी करी, और जो क्लासिकल प्रैक्टिशनर्स अपना अप्रोच बताते हैं जनरली इसके अंदर, प्रैक्टिस के अंदर, वो बातें मेरे को कहीं पे भी लिखी नहीं मिली। मतलब सबसे इंपॉर्टेंट मेंटल को वेटेज देना, ठीक है ना। अब ये थोड़ा सा लोगों को बुरा लग सकता है, पर आपको सुनना ही पड़ेगा। अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं, अगर आपको पसंद नहीं कर लग रहा है तो वीडियो बंद कर दीजिए, स्किप कर दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्लासिकल प्रैक्टिशनर सो कॉल्ड अपने ऊपर एक टैग लगा करके घूमते हैं, वो टैग होता है मेंटल के ऊपर वेटेज देने का। और उनके मेंटल के ऊपर वेटेज देने का तरीका भी बड़ा अतरंगी टाइप का होता है, वो भी मैं आपको समझाता हूँ। वो करते क्या हैं साहब, वो मेरे पेशेंट जो है जब वो एंटर हुआ तो उसके एंटर होने का ये तरीका था, उसकी वॉक में ये तरीका था, उसके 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 बैठने के जेस्चर के अंदर ये मैंने नोट करा, ये मेंटल उस मेडिसिन का था। उसने जब मेरे से बात करी, उसने अपनी प्रॉब्लम को मेरे सामने प्रस्तुत करा, तो उसका ये जो लहजा था ना, ये उस पेशेंट से, उस मेडिसिन से, वो लाइकोपोडियम का लहजा था। तो क्या मैं आपसे सवाल पूछता हूँ, क्या ये अप्रोच सही है? मुझे नहीं लगता, क्योंकि यहाँ पे आप homeopathy का एक बहुत इंपॉर्टेंट रूल को, मतलब फर्स्ट या सेकंड अफोरिज्म में ही बताया गया है कि अब प्रैक्टिशनर शुड बी अनप्रिजुडाइज।
अब आपने क्या किया, वो जैसे ही एंटर कर रहा था आपने उसकी भाव भंगिमाओं को देख के, आपने उसके बॉडी के बिल्ट को देख के, अब कोई बोला भैया मोटा था तो कलकेरिया कार्ब लगा, किसी ने बोला बहुत ज़्यादा दुबला था तो आयोडम और नेट्रम म्यूर लगा, है ना, किसी ने बोला बहुत ही गोरी सी लेडी थी, अपनी बातें करते करते रोने लग गई तो वो पल्सेटिला की पेशेंट हो गई। अरे भैया सीपिया भी तो वीपिंग डिस्पोजिशन रखती है, तो क्या वो सीपिया? तो यहाँ पे मेंटल वाले जिस तरह से एक्चुअली केस टेकिंग कब चालू होनी चाहिए, केस टेकिंग पेशेंट के सामने बैठने के बाद चालू होनी चाहिए, जब वो हमसे कोई चार बातें कर ले, भैया अपनी प्रॉब्लम हमको बता ले। पर नहीं, मेंटल वालों की, क्लासिकल वालों की केस टेकिंग वहीं से चालू हो जाती है जब वो गेट से एंटर हो रहा है। वो हर चीज़ पे नज़र रखते हैं, वो उसके चलने का क्या लहजा है, उसने गेट किस तरीके से खोला, उसने हमसे नमस्ते करा या नहीं करा, या फिर नमस्ते करा तो उसने इस स्पेशल तरीके से नमस्ते करा कि यार वो तो मेरे को बताया गया था कि वो तो इस मेडिसिन का पेशेंट के ऐसे भाव होते हैं, ऐसे जेस्चर्स होते हैं, उसकी निगाहों के अंदर कुछ दिखा, ठीक है ना। तो वो क्या यहीं पे डिसाइड करते हैं, वो प्रीजुडाइज हो जाते हैं, वो प्रीजुडाइज हो जाते हैं। यहाँ पे मैं classical practice के गलत तरीके से जो लोग कर रहे हैं मैं उसके एग्जाम्पल दे रहा हूँ। अब उनने डिसाइड कर लिया कि वो तो यार इस तरह से ये कर रहा था, वो तो इसी मेडिसिन का पेशेंट है। अब आप हो गए प्रीजुडाइज। अब आप उसकी केस टेकिंग में उसके सिम्टम नहीं लेने वाले हो, अब आप आपके दिमाग में जो मेडिसिन है उसके सिम्टम्स को इसके अंदर फाइंड करोगे, ढूंढोगे इसके अंदर कि यार ये जो बातें बोल रहा है वो लाइकोपोडियम की हैं या नहीं है। और फिर कुछ भी हो, मानव चरित्र और मानव दिमाग ऐसा ही होता है कि वो बोले कुछ भी, अब आपने देनी है लाइकोपोडियम, क्योंकि उसकी एक बात के अंदर आपको दिख गया था लाइकोपोडियम। दूसरा प्रॉब्लम जो classical practice के अंदर लोग करते हैं और जो इन लोगों के साथ है, आप मेंटल ही मेंटल पूछते हो, आप फिजिकल देखते ही नहीं हो। क्लासिकल वाले जनरली यही करते हैं, उनको सिर्फ मेंटल होना। अब मेरा एक सवाल है सीधा सा, जिस चीज की दवा बॉडी को चाहिए होगी, ये मैंने अपने पचासों वीडियो में बोला है। मेरा पहला video how to do the case taking के अंदर भी मैंने ये बात बताई है, लिंक कार्ड में दे दूंगा मैं। उसके बाद most important point of case taking में भी मैंने ये बात बताई है, उसका भी लिंक मैं कार्ड में, इन दोनों वीडियो का लिंक दूंगा, आप इन दोनों को ढंग से देखिए जाके। मेरा एक सवाल है कि क्या पेशेंट जब आता है तो उसके अंदर देखने वाली चीज़ क्या होती है? ऐसे मेंटल्स जो हमको पूछना पड़ेंगे, खोदना पड़ेंगे उससे पूछ पूछ के, या फिर वो कंप्लेंट जो वो जो लेके अपने घर से चला था कि यार मेरे को राइट नी के अंदर एगोनाइजिंग पेन है, डॉक्टर साहब ये पेन का इलाज करेंगे, ठीक है ना, पेशेंट इसलिए आया था आपके पास। तो आपकी केस टेकिंग का प्राथमिक पॉइंट क्या होना चाहिए? उसकी प्रेजेंटिंग कंप्लेंट होनी चाहिए या फिर उसके मेंटल होने चाहिए जो आपको खुद ढूंढने पड़ रहे हैं।
क्योंकि आपने कितने मेंटल पहचान लिए होंगे, वो दो मिनट हुए नहीं उसको आपके पास आए हुए, आप कितने मेंटल आइडेंटिफाई कर सकते हो उस केस के अंदर, मेरा ये सवाल है। आपने उसको घुसते देख लिया कि वो ऐसे आ रहा है, ऐसे कर रहा है, ऐसे जेस्चर कर रहा है, ऐसी बात कर रहा है, ऐसे मेरे से नमस्ते कर रहा है, तो आप एक मेडिसिन पे पहुंच गए। अब आप कर क्या रहे हो, उसी मेडिसिन के मेंटल इसके अंदर खोद खोद के निकाल रहे हो। भैया क्या पंचतंत्र की कथाएं चल रही हैं यहाँ पे, या फिर ब्योमकेश बख्शी का सीरियल चल रहा है जिसके अंदर एक हत्या हुई और मेरे को हत्यारे को ढूंढना है। भाई जो सिम्टम्स होते हैं जिसके लिए आपको टारगेट करना है, ट्रीटमेंट का पूरा फोकस करना है, वो उन कंप्लेंट्स के अंदर छुपा होता है जो पेशेंट ले करके आया है, ना कि ऐसी बातों में जो आपके ही ख्यालों में हैं, आप ही के ख्यालों में है कि यार ये इस मेडिसिन का मेरे को इसके अंदर प्राइमा फेसिया से दिखा तो मेरे को आप मतलब करते क्या, उसकी कंप्लेंट तो गई एक तरफ सब धरा रह जाता, आप पीछे पड़ जाते हो उसके सिर्फ मेंटल टटोलने में। आपको नींद कैसी आती है, आपका बचपन कैसा गुजरा, आपके अंदर क्या कोई ऐसी भावनाएं दबी हुई हैं। भाई इतना ढूंढना नहीं पड़ता, जिस पे, जिस केस पे, जिस सिम्टम पे, जिस पूरी प्रेजेंटिंग कंप्लेंट पे काम करना है, पेशेंट चीख चीख के पचास बार बताता है वो, और हमको सिर्फ उसी चीज को कंसिडरेशन में और फोकस ऑफ द केस वहीं पे रखना है। और उसके साथ अगर हमको एक्सेसरी में मेंटल हमको भी मिलते हैं भाई, हम भी लेते हैं मेंटल, क्लिनिकल वाला भी मेंटल लेता है, पर वहां पे हमको हमारा अप्रोच अलग रहता है, पर हम कभी भी फिजिकल कंप्लेंट को हम दरकिनार नहीं करते। मेरी बात समझ रहे हैं आप कि क्लासिकल ये है classical practice, और classical practice का मैं अब आपको वो पॉइंट बताता हूं। अब एक सीधी सी बात बताइए, चीज़ वो देखना है जो पेशेंट हमको दिखाने को लाया है, ना कि वो देखना है जो सिर्फ हमारे दिल और दिमाग और जहन और दिल पे मेंटल पड़ा पड़ा के हमको घुसा दिया गया है। पेशेंट जो मेडिसिन बताता है, बताना चाहता है अपना सिम्टम से, दोस्तों वो बहुत ही पारदर्शिता के साथ दिखती है, बहुत ही पारदर्शिता के साथ दिखती है, ठीक है ना। अब मैं आपको एक पॉइंट के ऊपर लेके आता हूं। अब मैंने कैसी स्टडी करी भाई, मैंने एक अमेनोरिया का आपको एग्जांपल दिया था। क्लासिकल केस में करते क्या है कि अमेनोरिया को दिमाग में रखा जाता है। ये मेन वो लोग यही करते थे कि वो फिजिकल कंप्लेंट को एकदम सेंटर रखते थे, पर आज की क्लासिकल पैथी में वो नहीं हो रहा। वो सेंटर पे जो कंप्लेंट थी वो तो गई तेल लगाने, वो ले लेते हैं मेंटल को सेंटर में। और एक ओरिजिनल, एक ऑथेंटिक जॉर्ज विथॉल्कस जैसा क्लासिकल प्रैक्टिशनर किस तरह से केस टेकिंग करता है कि एक lady I, she was fair, she has the blonde hair, है ना, she has the almost blue eyes, she was very beautiful.
तो यहाँ से आपके दिमाग में एक, एक क्लासिकल के दिमाग में पल्सेटिला लेडी पैदा होती है। Her complaint was the amenorrhea since last many month. Her complaint was the amenorrhea and her menses are not inducing without any allopathic interference. During the course of the case taking, she weeps while she was describing or narrating her complaint. तो देखो यहाँ पे मेंटल बन रहा है, उसका कॉन्स्टिट्यूशनल आ रहा है पल्सेटिला लेडी का, उसका पूरे के पूरे सिम्टम्स आ रहे हैं पल्सेटिला लेडी के, उसके जेस्चर्स आ रहे हैं, जेस्चर्स में क्या वीपिंग जेस्चर वो आ रहा है पल्सेटिला लेडी में। तो ये जो एक क्लासिकल जॉर्ज विथॉल्कस जैसे, या फिर मैं ये नहीं बोल रहा हूँ क्लासिकल, क्लासिकल प्रैक्टिशनर है ही नहीं, पर मैं बस यहाँ ये बताना चाह रहा हूँ भाई, जो एक क्लिनिकल प्रैक्टिशनर सही अप्रोच से जिस रिजल्ट पे पहुँचता है, एग्जैक्टली सेम रिजल्ट पे क्लासिकल प्रैक्टिशनर भी पहुँच जाता है, पर उसकी अप्रोच थोड़ी सी अलग रहती है। आप मेरी बात समझने की कोशिश करिए, ठीक है ना। तो अब मैंने पल्सेटिला दी उसकी पीसीओडी को देख के, उसकी यही कुछ बातों को देख के कि वो रोई, उसकी वो गोरी थी, वो खूबसूरत थी, वो पल्सेटिला लेडी थी, वो खूब खूबसूरत थी। और एक क्लासिकल ने भी यही करा, पर उनने कहीं ना कहीं अमेनोरिया को तो दिमाग में रखा, पर अमेनोरिया को दिमाग में रखने के साथ साथ उनने उसके कुछ मेंटल्स को भी वेटेज दिया। मतलब ये बहुत ही एक संतुलित प्रिस्क्रिप्शन होता है जिसके अंदर हम कुछ पीसी, कुछ हम उसके अंदर जो बोगर का जो बीबीसीआर था उसके अंदर जो बताया गया है, जिसको बोलते हैं कि मॉडलिटीज, कॉन्कोमिटेंट वगैरह वगैरह, ये सब लिए, इसमें कुछ मेंटल भी लिए गए, इसके अंदर कुछ कॉन्स्टिट्यूशन भी लिया गया, इसके अंदर कुछ फिजिकल प्रॉब्लम या पैथोलॉजी भी ली गई जो अमेनोरिया थी, तब जाके एक प्रिस्क्रिप्शन जो है वो ट्रू क्लासिकल प्रिस्क्रिप्शन बन पाता। आप मेरी बात समझ रहे हैं। और as far as the mental is concerned, अब मैं एक और छोटा सा एग्जांपल देखूँगा, दे, दे दूँगा आपको, भले वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है। वो ये है, मेरा एक सवाल है, क्या गौर से सुनिएगा, फिजिकल एलिमेंट मेंटल को मॉडिफाई नहीं कर सकता? मेरी बात समझ रहे हैं आप? बिल्कुल कर सकता है। कैसे कर सकता है मैं बताता हूँ। आप फर्ज करिए एक हमारे क्लासिकल प्रैक्टिशनर ने कोई एक पेशेंट का आइडेंटिफिकेशन अपने दिमाग में करके रखा है, उनने करके रखा है दुबला पतला आदमी नेट्रम म्यूर का जो दबी भावनाओं के साथ है, दुबला पतला आदमी बहुत ही एकदम और गुस्से वाला, मतलब बिल्कुल इम्पल्सिव, वो आयोडम है, इनने समझ के रखा है, ठीक है ना। कलकेरिया कार्ब, बेराइटा कार्ब के लिए इनने समझ के रखा है कि एक मोटा सा आदमी जो थोड़ा सा इनकॉन्फिडेंट है, नहीं इनफैक्ट वो ज़्यादा इनकॉन्फिडेंट है। अब इन तीनों चारों बंदों को हो गया एक्यूट एब्डोमिनल पेन, ठीक है ना। यहाँ पे अपन ये बात कर रहे हैं कि क्या कोई एक्यूट कंप्लेंट बंदे के कॉन्स्टिट्यूशनल मेंटल सिम्टम को अल्टर कर सकती है या नहीं, यहाँ पे अपन ये बात कर रहे हैं। अब ये तीनों चारों बंदों का, चारों का मेंटल अलग है।
भाई उसका मेंटल कैसा है भाई, वो कलकेरिया कार्बोरिया थोड़ी दबी पर्सनालिटी वाले हैं, बिल्कुल सटलर टाइप के, इनकॉन्फिडेंट हैं। नेट्रम म्यूर इंट्रोवर्टेड है, है ना, अपने में ही खोया रहता है। अपना आयोडम जो है गुस्से वाला है। मैं बोल रहा हूँ इन तीनों को हो गया तगड़ा अपेंडिसाइटिस का एब्डोमिनल पेन। क्या इन दोनों के मेंटल सेम नहीं हो जाएंगे? बिल्कुल हो जाएंगे। आप सोच के देखिएगा इस बात को। इन तीनों के मेंटल सेम हो जाएंगे, ये तीनों के तीनों एकोनाइट की मेंटल स्टेट में चले जाएंगे, ये तीनों के तीनों बेलोडोना की मेंटल स्टेट में चले जाएंगे। वो क्या होती है? हाइपरेमिया ऑफ ब्रेन, ये एजिटेशन में चले जाएंगे। जब इनको दर्द हो रहा होगा तो ये तीनों के तीनों, इनकी कुछ भी मेंटल स्टेट हो उससे बाहर निकल के ये एगोनी की स्टेट में आ जाएंगे। ये कराएंगे, ये रोएंगे, ये चिल्लाएंगे, ये डॉक्टर के लिए बार बार गुहार लगाएंगे, है ना। इनके आपको mental tension, tension which is the mental keynote of aconite, वो आप इसके अंदर तीनों में देख पाओगे। तो दोस्तों मेंटल स्टेट जिसको आप देख रहे थे उस पेशेंट को आते वक्त, वो सिर्फ आपकी क्रॉनिक के अंदर काम करेगी अगर करती है तो, वो एक्यूट में तो बिल्कुल काम नहीं करेगी। अब इसकी इन्हीं तीनों को चलो अपन ने दर्द छोड़ के फीवर करा देते हैं, इन तीनों को मलेरिया का फीवर हुआ, ठंड दे के बुखार आया, क्या इन तीनों पेशेंट की मेंटल स्टेट सेम नहीं होगी? बिल्कुल होगी। ये अधमूर्छित अवस्था में पड़े होंगे, ये सब कहीं ना कहीं चले जाएंगे। कहाँ पे? एसिड फॉस और बाप्टिशिया की मेंटल स्टेट में। इनको सब जो टाइफाइड हो गया, सब बाप्टिशिया बन जाएंगे। बाप्टिशिया का पेशेंट टाइफाइड में क्या होता है? इन द हाफ स्लम्बर, दस, दस बार इसको आप हिलाओगे तभी एक बार जवाब देगा। क्यों? क्योंकि जो एक्यूट डिजीज का जो डिजीज फोर्स है, जब वो ओवरव्लेम करता है एक बंदे को इन द एक्यूट स्टेट, तो उसकी जितनी क्रॉनिक जो उसकी टेंडेंसीज रहती हैं, जैसे उसका मा-, जो उसका मेंटल है कि वो जनरली अपने रोजमर्रा की जिंदगी में वो जो बंदा था वो वैसा नहीं रहेगा भाई, वो एक्यूट स्टेट उसको कवर कर लेगी पूरा। और यहीं पे ही आपका जो ये क्लासिकल अप्रोच है ये वहीं धरा का धरा रह जाएगा। इस केस को आपको एज अ क्लिनिकल डील करना पड़ेगा, तभी आप रिजल्ट हासिल कर पाएंगे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको इस वीडियो से समझ में आया होगा कि clinical practice क्या है, classical practice क्या है। दूसरी बात, classical practice में जो मेंटल वाले क्या गड़बड़ी कर रहे हैं। और तीसरी बात, अगर अप्रोच सही है तो there is nothing like clinical and nothing like classical. सिर्फ एक चीज होती है, सही इलाज, और एक बीमार आदमी का सही इलाज ही होता है homeopathy के अंदर। अगर हमारी अप्रोच सही है तो हम भले से ए दो नहीं, हम दस रास्ते अपनाएं, हम सब अगर सही रास्ता अपनाया है और सही अप्रोच है तो हम सब एक कंक्लूजन पे पहुंचेंगे। तो दोस्तों वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। अगले वीडियो में बहुत जल्द मुलाकात होती है। नमस्कार।